अगला पद पढ़ते हैं। तुम्ह तो कालू हाँक जनु लावा। लक्ष्मण जी कहते हैं, काल यानी मृत्यु और जनु यानी जैसे। उनका कहना है कि ऐसा लगता है जैसे तुम मेरे लिए काल को हाँकते हुए चले आ रहे हो या बुलाते हुए चले आ रहे हो। बार बार मोही लागी बुलावा, बार बार मुझे बुलाते हो और मृत्यु की धमकी देते हो। सुनत लखन के वचन कठोरा, जैसे ही लक्ष्मण के इस तरह के कठोर वचन सुने, परसु सुधारी धरेउ कर घोरा, कर यानी हाथ। तो परशुराम जी ने जो फरसा धारण कर रखा था उसे हाथों द्वारा सुधार करके या संभाल करके कहते हैं, अब जनी दे दोष मोहि लोगु, अब कोई मुझे दोष न दे। कटुवादी बालक बद जोगु, बद जोगु का मतलब मारने योग्य, और कटुवादी यानी कड़वे वचन बोलने वाला। ये जो बालक है ये कड़वे वचन बोलने वाला मरने लायक है, अब मुझे कोई दोष न दे। बाल बिलोकी बहुत में बाँचा, बालक को देख करके बाँचा यानी बचाया, बालक समझ करके मैंने इसे बहुत बचाया। अब येहू मर मर निहार भा साचा, अब ये मरने ही लायक है, मरने वाला है, सच में ये अब मेरे हाथों से मरने वाला है। कौशिक कहा क्षमीय अपराध, अब कौशिक यानी कि विश्वामित्र जी खड़े होकर के उनसे परशुराम जी से कहते हैं कि हे महानुभाव, क्षमीय अपराध, ये जो बालक है इसके अपराध को क्षमा करें। बाल दोष गुण गनई न साधु, जो साधु होते हैं वो बालकों के दोष को नहीं गिनते, गनही का मतलब नहीं गिनते, यानी आप इसे बालक समझकर छोड़ दीजिए। खर कोठार में अकरुण कोही, आगे अपराधी गुरुद्रोही। अब वो कहते हैं कि एक तो मैं कुठार मेरी जो है वो दया रहित है, और उसके बाद ये इस तरह का गुरुद्रोही व्यक्ति मेरे सामने खड़ा हुआ है अपराधी के समान। उतर देत छोड़े बिन मारे, एक तो ये मुझे उत्तर दिए जा रहा है और इसे बिना मारे मैं कैसे छोड़ सकता हूँ। केवल कौशिक सील तुम्हारे, हे कौशिक, हे विश्वामित्र, केवल तुम्हारे शील के कारण ही या तुम्हारे प्रताप के कारण ही मैं इन्हें छोड़ पा रहा हूँ, नहीं तो ये बालक इतना दुष्ट है या इतना अपशब्द बुरे वचन कहने वाला है कि मैं इसे छोड़ नहीं सकता।
न त यही काटी कुठार कठोरे, वरना मैं इसी कुठार के द्वारा इसको काट डालता। गुरही उरिन होतेउ श्रम थोरे, और इसी प्रकार मैं थोड़े से ही श्रम में गुरु ऋण से भी मुक्त हो जाता। गादी सुनु कह हृदय हसी, मुनहि हरि यरे सूझ। अब जो विश्वामित्र जी हैं वो मन ही मन हंसते हुए सोचते हैं कि जो मुनि हैं, जो परशुराम जी हैं, उनको हरा हरा सूझ रहा है, यानी वो इन बालकों को बहुत कम समझ रहे हैं। उन्हें पता ही नहीं है कि राम और लक्ष्मण क्या हैं और इनका बल क्या है। तो मुनि को हरा हरा सूझ रहा है, यानी कि अपने ही बल के ऊपर अत्यधिक अभिमान जो है वो आ रहा है। अयमय खांड न ऊख मय, अजहु न बूझ अबूझ। अयमय खांड, अयमय का मतलब है लोहे की बनी, खांड यानी तलवार। ये जो बालक हैं वो लोहे की बनी तलवार हैं। ऊखमय यानी गन्ने से बने हुए नहीं हैं जो मुनि इनको तुरंत तोड़ेंगे और जो चाहे वो कर लेंगे। ये कठोर लोहे की बनी तलवारें हैं, इनको तोड़ पाना या इनके ऊपर विजय प्राप्त करना इतना आसान नहीं है। अजहु न बूझ अबूझ, तो ये बात उनको पता ही नहीं है कि ये किस तरह के वीर बालक हैं और इनका क्या प्रताप जो है वो पृथ्वी पर है।